हलो ट्रेंड्स आपका स्वागत है मारे चैनल वाईप है यान में सो गाईज आज है यहाँ पर 1 माई 2019 दिन बुद्वार और दोस्तो आज से मैं आपको करेंट अफेर्स की डेली वीडियो लेकर आऊंगा और दोस्तो आज का मेरा वीडियो बहुत ही इंपोर्टेंट है बहुत ही खास है तो इस वीडियो को सुरुस लेके अंतक जरूर देखते रहेए तो चलिए दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग इस चैनल पर आली बार बिजिट कर रहे हैं इस चैनल को जरू सब्सक्राइब कर दे क्योंकि आपको डेली इसी तरह की करेंट अफेर्स की वीडियो आपको हर रोज देखने को मिलती रहेगी चलिए कोस्टन को स्टार्ट करते हैं तो आपकी स्क्रीन पर रहा पहला कोस्टन की हालाई में मेडिसीन स्क्वाइर गार्डन में मुकाबला में करने वाले पहले भारतिय बनेंगे तो हालाई में जो मेडिसीन स्क्वाइर गार्डन मुकाबला करने वाले पहले भारतिये बनेंगे तो वो बजरंग पुनिया यानि कि बजरंग पुनिया बनेंगे जो कि हमारे हालाई में मेडिसीन स्क्वाइर के गार्डन के मुकाबला करने वाले पहले भारतिये हैं बजरंग पुनिया चलिए दूसरा कोस्टन देखते हैं तो दूसरा कोस्टन आपके स्क्रीन पर आया हालाई में एन जेड हालाई में एन जेड ओपन बैड मिन्टल टूर्णामेंट कहां शुरू हुआ तो जो हालाई में NZ Open Badminted Tournament कहां शुरू हुआ तो ओ हुआ यहां पर आक लैंड में Sorry यहां पर कुछ आक लैंड में थोड़ा गड़बड हो गया लेकिन आप ध्यान से सुन लिजिए आक लैंड में हुआ अगला question है आपके screen पर कि हालाई में कुन मिंग अगला question है आपके screen के सामने हालाई में किस देश ने किसी भी तरळा का बूर्का या गुंगट के साथ चेहरे को ढखने पर प्रतिबंद लगाने की गोश्रा की है यानि कि हालाई में किस देश ने किसी भी तरह का बूर्का यानि कि जो बूर्का जो पहनती हैं जो हमारे मुसलिम भाई लोग ओते हैं उनकी अवरते जो पहनती है बुरका वो यहाँ पर घूंगट के साथ चेरे को ढळकना प्रतिबन्द लगाने की गोशड़ा की है तो सिरिलंका देश ने गोशड़ा कर दिये कि कि किसी भी आउरत जो कि बुरका नियर नहीं पहनेगी अगर वो बुरका नियर पहनती है चाहे क किसी वी तरह से मूँ बान लेते हैं सफेद, रुमाल से चाय सफेद, किसी वीश्टाल से बान लेते हैं, ऐसा नहीं करना है, ऐसा करने पर उन पर प्रतिबंद लगा दिया गया है, और उनको जुरुमाना भी यहां पर भणना परेगा, सिरलंका देश में, चलिए, कोशन है आपकी स्क्रीन के सामने, कि हालाई में देश में बिश्व का सबसे बड़ा सोलर पारक इस्थापित किया जाएगा, तो ओ किया जाएगा, यहां पर यहां पर UAE, UAE एक देश है, उसी में यहां पर सोलर, यानि कि बिश्व का सबसे बड़ा सोलर पारक इस्थापित किया जाएगा किस देश में तो जो दिश में किया जाएगा तो उस देश का नाम है यापर UAE ठीक है clear अगला question देखते हैं हालाई में कौन सा देश संजुक्त राष्ट सस्त्र बैपार संदी से बाहर हो जाएगा यानि कि फ्रेंड्स यहाँ पर हालाई में कौन सा देश संजुक्त राष्ट सस्त्र बैपार संदी से बाहर हो जाएगा तो अमेरिका देश जो की बाहर हो जाएगा clear अगला question देखते हैं हालाई में AIFF ने किस तकनीकी निदेशक के रूप में निउक्त किया है यानि कि हालाई में AIFF ने किसे तकनीकी निदेशक के रूप में निउक्त किया है तो ओ किया है यहाँ पर दोरू इसाक दोरू इसाक ने किया है चलिए next question देखते हैं हालाई में फार्चून के टॉप 15 लीडर की सूची में एक मात्र भारती अकौन है तो हालाई में फार्चून के टॉप 50 लीडर की सूची में एक मात्र भारती है कौन है तो ओ है यहाँ पर अरुडाचलम मुरू गनाथम यानि कि अरुडाचलम के है मुरू गनाथम मुरु गनाथम जो की हालाई में फार्चून टॉप फिप्टी लीडर की सूची के एक मात्र भारती है चलिए next question देखते है हालाई में 49 लंदन एन की 39th हालाई में 39th लंदन मैराथन 2019 किसने जीती तो हालाई में 39th लंदन मैराथन 2019 किसने जीती तो वो जीते हैं यहाँ पर इली उड कीप चोगे इली उड कीप चोगे यहाँ पर जीते है 39th लंदन मैराथन 2019 इली उड कीप चोगे चलिए यह हमारा दस्वा और लास्ट कोशन है जो की बहुत important कोशन है कि हालाई में आउट इस्टेंडिंग आर्चिवमेंट एज ए प्लेयर पुरसकार से किसे सम्मानित किया गया है एनकी हालाई में आउट इस्टेंडिंग आर्चिवमेंट एज ए प्लेयर पुरसकार से किसे सम्मानित किया गया है तो जो यहाँ पर आउस्टेंडिंग आर्चिवेंट प्लेयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है उन्हें सम्मानित किया गया है गगन जीत भुलर है उन्हीं को यहाँ पर जो की आर्चिवेंट ऐस प्लेयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है तो फ्रेंट्स ये थे हमारे टॉप टेन करेंट अफेर्स जो की बहुत ही कमपटेटिव वजाम में मातपूर हैं आप हर रोज मेरे चैनल के माध्यम से करेंट अफेर्स आपको डेली देखने को मिल जाएगा तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब तरी के बेल आइकोन को प्रेस कर लेजएगा ताकि आपको आगे आने वाली सभी करेंट अफेर्स की वीडियो रोज मिलती रहे चली मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स अप्डेट में तब तक के लिए जाहिंद वह अंदे मात रहूं